दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे what is the difference between electrical UPS and electrical inverter. Electrical UPS and electrical inverter के बीच में डिफरेंस क्या है, आज थोड़ा हम लोग जानकारी लेंगे या नॉलेज लेंगे। दोस्तों, इलेक्ट्रिकल यूपीएस को दोस्तों हम लोग एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस भी कह सकते हैं। ये जो यूपीएस है दोस्तों पावर बैकअप के लिए यूज किया जाता है। इन्वर्टर भी दोस्तों पावर बैकअप के लिए यूज किया जाता है। यूपीएस के अंदर दोस्तों इन्वर्टर रहता है और दोस्तों कंट्रोलर रहता है और दोस्तों इन्वर्टर के अंदर दोस्तों बैटरी रहता है। यूपीएस जो होता है दोस्तों बहुत ही एक्सपेंसिव होता है, लेकिन इन्वर्टर जो होता है दोस्तों ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता है। यूपीएस जो होता है दोस्तों इलेक्ट्रिकल अप्लायंस के साथ डायरेक्ट जुड़ा रहता है और दोस्तों इन्वर्टर जो होता है दोस्तों बैटरी के साथ जुड़ा रहता है और दोस्तों इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के साथ भी जुड़ा रहता है। यूपीएस का पावर बैकअप जो होता है दोस्तों शॉर्ट स्पेन का होता है और दोस्तों इन्वर्टर का पावर बैकअप जो होता है दोस्तों लॉन्ग स्पेन का होता है। यूपीएस में वोल्टेज फ्लक्चुएशन नहीं होता है दोस्तों, लेकिन इन्वर्टर में वोल्टेज फ्लक्चुएशन होता है। यूपीएस जो होता है दोस्तों डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल एरिया में ज्यादा यूज किया जाता है, लेकिन इन्वर्टर जो होता है दोस्तों डोमेस्टिक एरिया में ज्यादा यूज किया जाता है। यूपीएस का मेन फंक्शन होता है दोस्तों पावर बैकअप देना। इन्वर्टर का मेन काम होता है दोस्तों डीसी को एसी में कन्वर्ट करना। इलेक्ट्रिकल फील्ड में दोस्तों यूपीएस और इन्वर्टर बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है दोस्तों। आज के लिए दोस्तों बस इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके कुछ नया उम्मीदों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।